पांच अनात बहनों ने बनाया इड़ पर जादूइ सेवई का घर भाईजान मुझे लच्छे वाली सेवईया दे दो आज मुझे इड़ पर अपने पांच बेटियों के लिए सेवई बनानी है रुको देता हूँ आपको लच्छे वाली सेवईया दुकानदा नगमा को लच्छे वाली सेवईया दे देता है जिसके बाद नगमा वो सेवई लेकर सड़क पर से जा रही होती है अच्छा हूँ अमालकिन ने आज मजे पैसे दे दिये थे अज अपनी पाचों बेटियों के लिए ईत पर सेवई बना कर उन्हें खुश कर दूँगी नगमा जैसे ही सड़क पार करने वाली होती है अचानक से बहुत बड़ा ट्रक आता है और उसका वहीं ट्रक से एक्सिडेंट हो जाता है नगमा के चिलाने पर वहां भीड इकठी हो जाती है या खुदा बेचारी औरत किस तरह से बेमौत मारी गई या अल्ला इसे जन्नत बक्षना तभी वहां से कबीर जा रहा होता है ये इतनी भीड किसली लगी है चलो ज़रा देखता हूं कबीर जैसे ही वहां जाकर देखता है या खुदा ये तो नगमा खाला है कबीर उसके पास पहुचता है तब वो अपना दम तोड़ चुकी थी वो उसकी बॉड़ी को उठाकर उसकी बेटियों के पास ले आता है या अल्ला या अम्मी जन को क्या हो गया है अम्मी उठिये, अम्मी उठ जाएए, प्लीज प्लीज अम्मी, अम्मी होश में आएए तुम्हारी अम्मी अब होश में कभी नहीं आएगी, क्योंकि वो अल्ला को प्यारी हो गई है इत पर इतना बड़ा जटका उन पाच बहनों के लिए बहुत दुख भरा था पाचो बहने फूट फूट कर रोने लगती है अम्मी इस तरह हमें छोड़कर नहीं जा सकती, एक दफ़ा अब्बू हमें छोड़कर चले गए और अभीद पर अम्मी ने भी हमारा साथ छोड़ दिया तभी गाउं के कुछ लोग उन पाचो बहनों से कहते हैं देखो, जो होना था हो गया अब तुम्हारी अम्मी को दफन करना होगा ताकि उन्हें जन्नत का रास्ता मिले गाउं के ही लोग मिलकर नगमा को दफन कर देते हैं जिसके बाद वो पाचो पूरी तरह अनात हो जाती है अब उनका इस दुनिया में कोई नहीं था वो यहाँ वहाँ भटकती है मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने के लिए लेकर आती हूँ लेकिन तुम ये कहां से लेकर आई हो कहीं से नहीं, तुम खा लो, मैं तो खा कर आई हूँ नहीं पता है तुमने भी नहीं खाया है चलो तुम भी हमारे साथ खाना खाओ रुकसार फातिमा का लाया हुआ खाना पाचो बहनों में थोड़ा थोड़ा बाट देती है वो पाचो खाना खा ही रहे थे कि तभी मौसम बिगड़ने की वज़े से आंधी तूफान चलने लगते है अरे अरे ये क्या हो रहा है लगता है बहुत तेज तूफान आया है मुझे डर लग रहा है बाजी मुझे बहुत डर लग रहा है फातिमा नूर को गले से लगा लेती है तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है मैं हूँ तुम लोगों के साथ फातिमा अपनी बेहनों का होसला बड़ा ही रही थी कि तब ही तूफान के चलते उनके घर की छट उड़ जाती है घर का सामान भी इधर उधर हो जाता है और दिवारे गिर जाती है इस दुरगटना में वो पाचों बहने बच जाती है और उस जगा से निकल कर बाहर आ जाती है या खुदा आज तो हम बाल बाल बच गए बाजी अब हम लोग कहा रहेंगे हमारे पास तो रहने के लिए घर भी नहीं है हम कल कोई इंतिजाम कर लेंगे फिलाल आज हम कही ठैनने के लिए जगा डूनते है आंधी तूफान के बाद जोर जोर से बारिश भी शुरू हो जाती है जिसके चलते पाच और अनाद बहने चलते चलते एक खंडर के पास पहुच जाती है कितनी भयानक जगे है इस खंडर में कितना डल लग रहा है अल्ला हमारे साथ है और जब तक हमारे साथ अल्ला है हमें कुछ नहीं होगा जैसे तैसे वो उस राद वहां बिता लेती है अगले दिन जब सवेरा होता है सुबा के समय कुछ जंगली कुट्टे उनके उपर भौकने लगते हैं बाजी उठो देखो कितने सारे कुट्टे हैं इतने सारे जंगली कुट्टों को देख कर वो सब बहुत डर जाती है खुछ नहीं होगा तुम लोग डरू मत आर्जू देखो यहां दो डंडे रखे हैं मेरे तीन गिनते ही डंडे उठाना और इन्हें मारना शुरू कर देना मेरे साथ एक दो तीन फातिमा के इतना कहते ही आर्जू वहां पड़ा डंडा उठाती है फातिमा भी एक डंडा उठाकर उन कुट्टों को मारना शुरू कर देती है जिसके बाद वो कुट्टे वहां से भाग जाते हैं पाचो बहने उस खंडर से निकल कर गाउं में पहुँच जाती है पाचो बहनों को कुछ लोग अच्छे मिलते हैं तो कुछ लोग बहुत बुरे जो उने कभी मार कर भगाते हैं तो कभी डाट कर तो कभी कुछ लोग उन्हें अपने पैसो पर खाना भी खिला देते हैं इस तरह पाचो अनात बहने एक साल तक जैसे तैसे करके गुजारा कर लेती है, फिर एक साल बाद एद आने वाली होती है एद आने वाली है, एद कही दिन था, जब हमारी अम्मी हमें छोड़ कर चली गई थी पता है उस दिन अम्मी हमारे सेवई के लाने वाली थी वो भी लच्छे वाली हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा अम्मी हमारे लिए सेवई लेने गई थी मुझे अम्मी की बहुत याद आती है और उनके हाथों की बनी हुई सेवई आभी ना हमारे पस रहने का कोई ठीकाना रहा और ना ही खाने के लिए खाना इस बार की ईद भी हमारी दुखों के साथ चली जाएगी काश हमारे अम्मी अपो होते तो हम बहुत अच्छे से ईद मनाते रुकसार के ये कहते ही माही आर्जुनूर फातिमा चारो रोने लगती है अम्मी जाए अम्मी आज मेरी हम्मत तूट गई मैं एक सार में अपनी बहनों को कुछ ना दे पाई पाचों अनात बहने रोकर एक पेड के नीचे ही सो जाती है सोने के बाद फातिमा की सपने में उसकी अम्मी लच्छे वाली सेवई बना कर ले कर आती है हम्मत मत हारो तुम अपनी चारो छोटी बहनों का होसला बढ़ाओ अब तुम्हें उनका सहारा हो देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लेकर आई हूँ अम्मी ये तो आपके हाथों की बनी हुई सेवई है हाँ मैं तुम्हें खिलाने के लिए लेकर आई हूँ खुद अपने हाथों से बना कर चलो मूँ खोलो और इसे खाओ फातिमा नग्मा के हाथों से सेवई खाती है मुझे सेवई बहुत स्वादिश लगती है आज से तुम्हारी सारी परेशानी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी क्योंकि इस जादुई सेवई से तुम जो मांगोगी तुम्हें सब कुछ मिलेगा इसे हमेशा अपने पास रखना अब मैं चलती हूँ मेरी जाने का समय हो गया है जरा थोड़ी देर और रुकिये ना अम्मी फातिमा के इतना बोलते बोलते उसकी अम्मी नगमा गायब हो जाती है जिसके बाद फातिमा का सपना तूट जाता है और वो सपने से बाहर आकर बहुत जोर से चिलाती है अम्मी क्या हुआ बाजी, अब इतनी जोर से चिला क्यों रही हो मैंने सपने में देखा था, अम्मी मेरे सपने में आई थी और उन्होंने मुझे सेवाई खिलाई थी क्या यही कटोरी है सेवाई की, जो आपने अपने हाथों में पकड़ी है फातिमा देखती है कि जो कटोरी उसकी अम्मी ने सपने में उसे दी थी, वही उसके हाथ में थी अरे हाँ, यही तो है, इसका मतलब अम्मी जानने सच में मुझे जादूई से वही या दी बाजी, आप पागलों जैसी बाते क्यों कर रही हो, भला जादूई से वही होती है क्या फातिमा उसका टोरी से कहती है, जादूई से वही अगर तुम सच में जादूई हो, तो अपना जादू दिखाओ, और यहाँ पर एक हमारे लिए घर बना फातिमा के इतने कहते हैं, इसका टोरी की जादूई सेवई के अंदर से एक रोशनी निकलती है, जो पेड़ के आसपास फैलने लगती है देखते ही देखते उस रोशनी के चलते वहाँ पर एक जादूई लच्छे वाली सेवई का घर बन जाता है, जिसे देखकर पाँचो बेहने बहुत जादा हैरान हो जाती है ये तो सच में जादूई सेवई है, देखो इसकी वज़े से यहाँ पर सेवई से बना घर प्रकट हुआ, चलो इसके अंदर चलते है जैसे ही पाँचो बेहने जादूई सेवई के घर के अंदर जाती है, उस घर के अंदर रहने की सब ही सुकसुविधाय होती है और यहाँ तक कि उनके लिए कपड़े भी होते है एक साल से मैंने अपने शरीर पर कोई नया कपड़ा नहीं पहना कोड़े खत्ते में जो कपड़े मिला करते थे, बस वही पहन कर अपना गुजारा किया करती थी यह कपड़े कितने सुन्दर है, लगता है सिर्फ हमारे लिए ही बने है या अल्ला, अमीजान ने हमारी कितनी मदद की, आज उनकी बदावलाद हमें ये सेवाई से बना घर मिला है बाजी, बहुत जों से भूख लगी है, क्या जादूई सेवाई हमें खाना दे सकती है ये लो, तुम खुद मांग कर देखो जादूई सेवाई, हमने कई दिनों से कोई अच्छा खाना नहीं खाया आज हम इद पर अच्छा खाना खाना चाहते हैं नूर के इतना कहते ही, वहाँ पर जादूई सेवाई के अंदर से बढ़िया बढ़िया पकवान निकल कर बाहर आते हैं अरे वा, इतना सारा खाना, पहली बार ईद पर इतना सारा खाना खाएंगे हम सब पांचो अनाद बहने बहुत समय बाद एक साथ बैठ कर खाना खाती है और ये ईद उनकी बहुत अच्छे से जाती है आसपास के लोग जब उनका सेवई से बना घर देखते हैं तो उनकी सेवई से बने घर की चर्चा पूरे गाओं में फैल जाती है और सब सेवई से बना घर देखने के लिए आते हैं अल्ला की दुआ से मैंने ऐसा घर पहले कभी नहीं देखा कहते हैं उपर वाला जब भी देता है छप पर फाड़ कर देता है शायद इन अनाद बहनों की किसमत का ताला खुल गया है यही नहीं धीरे धीरे सेवई से बने घर की नियूज अखबारों में फैल जाती है जिसके कारण दूर दूर से लोग उन अनाद बहनों का सेवई घर देखने के लिए आते हैं और इस घर के साथ फोटो खीचने के बाद वो लोग अनाद बहनों को पैसे भी दे कर जाते हैं अब वो अनाद बहने सेवई से बने घर में खुशी-खुशी रहने लगते हैं